हेलो दोस्तों, मैं Rocky आपको स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। आज जैसे आप देख सकते हैं, आज हम लोग डिस्कशन करेंगे WAGON number system के बारे में। जो वैगन में जो नंबर दिया जाता है उसका हम लोग देखेंगे कि उसका मतलब क्या रहता है, उसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन छुपा रहता है, उसके बारे में हम फुल डिस्कशन करेंगे आज। इससे पहले हम LHB का जो number system है उसके बारे में हम डिस्कशन कर चुके हैं। अगर आप वीडियो देखना चाहें तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो आप देख सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। उसका जो एग्जाम्पल है कुछ इस तरह का number system रहता है, जैसे कि देख सकते हैं three double one double zero seven five four double five five, और ये बी सी एन है एच एस का टाइप है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये ईस्ट सेंट्रल रेलवे का बनाया हुआ वैगन है। इसको हम लोग बोलते हैं कवर वैगन। चलिए हम लोग इसके बारे में भी आपको डिस्कशन में बता देंगे कि किसको कवर वैगन, किसको ओपन वैगन, किसको क्या बोलते हैं। चलिए वीडियो में, पूरा वीडियो में आप जान सकते हैं। Basic of wagon number system, जो बेसिक है वैगन का number system के बारे में, उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। चलिए पहला पॉइंट देखते हैं। पहला पॉइंट जो है, in the wagon number system there are eleven digit unique number रहता है। जो वैगन में, एक वैगन में ग्यारह यूनिक नंबर रहता है, वो उसमें आप उसका जो नंबर का जो डिटेल्स है उसके बारे में उससे पहचान कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है एग्जाम्पल देखते थे। एग्जाम्पल जैसे कि हम बता चुके हैं three double one double zero seven five four double five five. तो हम फाइव को यहाँ रेड लाइट, रेड में इसको इंडिकेशन इसीलिए किए हैं कि इस ये चेक डिजिट होता है, इससे पता चलता है कि आपका जो वैगन का नंबर सही है या गलत है। नेक्स्ट पॉइंट जो है, first two digit indicate type of wagon. जो पहला दो डिजिट है उसको इंडिकेट टाइप ऑफ वैगन को इंडिकेट करता है। चलिए देखते हैं, जैसे कि इकतीस, इकतीस बी सी एन है एच एस को इंडिकेट करता है। चलिए दूसरा देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है जो third and fourth digit are owning railway zone. जो तीसरा और चौथा नंबर है वो इंडिकेट करता है कि किस रेलवे जोन ने इसको मैन्युफैक्चर किया है। चलिए जैसे कि दस, दस हम लोग देखते हैं ईस्ट सेंट्रल रेलवे के लिए ये जो कोड है दिया जाता है। तो इसका जो पूरा कोड है या आप जैसे कि वैगन टाइप ऑफ वैगन का जो कोड है हम आपको बाद में बता देंगे। चलिए पहले इसको बेसिक जान लेते हैं। फिफ्थ और सिक्स्थ डिजिट जो है इंडिकेट करता है ईयर ऑफ मैन्युफैक्चर, कब ये वैगन बना है उसको ये इंडिकेट करता है किस साल में बना है। चलिए जैसे कि देख सकते हैं लिखा है zero seven manufacturing in two thousand seven. अगर ये 19 रहेगा तो इसका मतलब है 2019 में बना है। अगर ये 98 रहेगा तो इसका मतलब है उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये बना है, 98 में बना है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। Next point, then next four digit are unique number of particular wagon. Particular wagon के लिए ये चार डिजिट दिया जाता है, जिसका मतलब है ये जो वैगन है उसका ये पर्टिकुलर नंबर है। ये जो बाकी जो नंबर है वो अपना जोन और कोड, वैगन कोड, ये सब अलग-अलग होता है। तो इसमें जो है पर्टिकुलर वैगन तो ये एक ही रहेगा। उस सीरीज में जो बन रहा होगा इधर, जैसे कि वाइंडिंग रेलवे कर रहा है तो उतना ही रहेगा, पर पर्टिकुलर wagon number चेंज होता ही रहेगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखते हैं इसका जो फाइव फोर डबल फाइव है इसका पर्टिकुलर यूनिक डिजिट नंबर है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो है last digit called check digit of the wagon number. Last digit जो है उसको चेक डिजिट बोला जाता है, जो वैगन का wagon number का लास्ट में रहता है। जैसे कि यहाँ पाँच है, इसको रेड लाइट में इसीलिए इंडिकेट करते हैं कि ये जो है बाकी सबका कैलकुलेशन या फार्मूला जो भी है उससे ये निकलता है। चलिए इसका जो कैलकुलेशन है या जो फार्मूला है उसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। कैलकुलेशन फार्मूला पहला पॉइंट देखते हैं। जैसे कि wagon number है, wagon number दे देते हैं ग्यारह डिजिट का, तो इसमें पाँच है जो चेक डिजिट। कैसे हम पता चलेगा पाँच चेक डिजिट जो है ठीक है या नहीं है? चेक डिजिट से पता चलेगा कि वैगन का पूरा वैगन का जो नंबर है वो सही है या गलत है। अगर आपका चेक डिजिट ना आए तो इसका मतलब बीच में कहीं पर भी आपका एरर मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट जैसे कि let's take on position wise. Position wise इस नंबर को लेंगे, जैसे कि हम लोग C one, C two, C three करके सी इलेवन तक या सी टेन तक हम लेंगे। सी इलेवन हम लोग नहीं लेंगे क्योंकि वो चेक डिजिट बोला जाता है। नेक्स्ट पॉइंट जो है आठ इवन पोजीशन नंबर, जैसे कि हम लोग इसको इंडिकेट कर देते हैं एस वन में। इवन पोजीशन जो है C two, C four, C six, C eight, C ten के जगह जो भी आपका नंबर है उसको आप लेके उसको ऐड करना होगा। ऐड करने के बाद बोलता है multiple the sum of three, जो ऐड करने के बाद जो मिलता है उसको तीन से गुना कीजिए तो हम लोग का डी आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
Add odd position number, odd position में जो जो नंबर है उसको आप ऐड कीजिएगा, जैसे कि C one, C three, C five, C seven, C nine जो भी है उसको ऐड कर दीजिएगा, तो ये आ जाएगा आपका एस टू। नेक्स्ट पॉइंट जो है add S one multiple three plus S two, जो भी आपको रिजल्ट मिलेगा उसको हम लोग डी से इंडिकेट करेंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। After add divided the D with ten, add करने के बाद जो भी आपको रिजल्ट मिलेगा उसको डिवाइड कीजिए दस से। नेक्स्ट पॉइंट जो है after divide remainder number is the check digit, जो डी का आपका वैल्यू मिलेगा उसको दस से डिवाइड करेंगे। दस से डिवाइड करने के बाद जो रिमाइंडर बचेगा, जितना नंबर बचेगा उसको हम लोग चेक डिजिट बोलेंगे। चलिए उसको हम लोग कैलकुलेशन करते हैं। जैसे कि WAGON NUMBER दिया गया है three double one double zero seven five four double five five. उसके बाद हम जैसे कि बताए थे आठ इवेन पोजीशन नंबर, जैसे कि एस वन को हम लोग जो इवेन पोजीशन में जो जो नंबर है, जैसे कि वन है, जीरो है, सेवन, फोर, फाइव, उसको ऐड कर देंगे। जैसे कि हम लोग फार्मूला में बताए थे, ऐड करने के बाद उसको तीन से गुना करेंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट में करते हैं। Multiple the sum of three, जैसे कि एस वन हम लोग को मिला सत्रह, तो उसको मल्टीपल करेंगे तीन से गुना करेंगे तो हमको रिजल्ट मिलता है फिफ्टी वन। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, जैसे कि फार्मूला में बताए थे वैसे ही करेंगे। ऑड पोजीशन को भी हम लोग ऐड करेंगे, एस टू उसको लेंगे तो three one zero double five ये है हम लोग का ऑड पोजीशन नंबर जिसका सम आता है फोर्टीन। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। आठ S one in multiple three plus S two, इसको हम लोग डी में इंडिकेट करेंगे। चलिए फिफ्टी वन जो है और फोर्टीन जो है उसको मिला देते हैं, तो मिलाने के बाद जो है डी हम लोग का आता है सिक्सटी फाइव। जैसे कि हम लोग डी को बोले थे फार्मूला में, डी को हम दस से डिवाइड करेंगे तो sixty five by ten remainder बचता है हम लोग का पाँच। तो हम लोग का इससे प्रूव होता है कि ये नंबर वैगन का जो नंबर है वो सही है। अगर आपका चेक डिजिट गलत आ रहा है तो आप क्या कीजिएगा, उसका तो मेन जो वैगन का पर्टिकुलर वैगन का नंबर जो है वो तो आप सही रहेगा, बाकी अगर आपका जो कोड है या जो जोन कोड ओनिंग कोड है, ये सब चीज़ आपको एक बार वेरीफाई कर लेना चाहिए। जैसे कि हम लोग बताए थे कोड के लिए बताएंगे, ओपन वैगन का जो कोड होता है उसके बारे में बता देते हैं कि क्या-क्या कोड आता है ओपन वैगन में। दस से जो छब्बीस तक होता है वो ओपन वैगन के लिए कोड दिया जाता है। उसका उसका जो टाइप ऑफ वैगन है उसका लिस्ट दिया गया है। तो आप अगर इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए ये हो गया तो आपका ओपन वैगन का कोड हो गया। उसके बाद हम लोग देखेंगे कवर वैगन। कवर वैगन का जो कोड है वो तीन कोड रहता है, जो तीस, इकतीस, बत्तीस, B C N A, B C N A H S, B C C N A R जो है इसका कवर वैगन के लिए है। उसके बाद जो है टैंक वैगन के लिए जो कोड है उसके बारे में आपको बता देते हैं। अगर आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चालीस से जो फोर्टी से जो फोर्टी सेवन तक रहता है वो टैंक वैगन के लिए है। बी टी पी एन जो इसका ये है चालीस का, तो आप देख सकते हैं, इसको स्क्रीनशॉट भी ले सक लेके रख सकते हैं। अगर कहीं पर भी आपका गलती हो तो इसको मिला सकते हैं। चलिए उसके बाद फ्लैट वैगन का जो कोड है उसके बारे में आपको बता देते हैं। ये होता है फ्लैट वैगन का कोड 53, 54 से लेके 69 तक है। फ्लैट वैगन आपको ज़्यादातर देखने मिलेगा। नेक्स्ट जो है होपर वैगन कोड के लिए है। होपर वैगन के लिए चार कोड रहता है, B W T B, M B W T, D B K M, M B W Z. ये जो है सत्तर से तिहत्तर रहता है होपर वैगन का कोड। नेक्स्ट जो है वेल वैगन के बारे में हम लोग कोड के बारे में देखेंगे। वेल वैगन का जो कोड है वो अस्सी से तिरासी तक रहता है। बॉबियन, बॉबियन एच एस, बॉबरन, बॉबरन एच एस, ये जो है वेल वैगन के लिए है। ब्रेक वैन तीन तरह का रहता है, eighty five, eighty six, eighty seven, B V Z C, B V Z I, B M, B V C M. तो ये तीन जो है ब्रेक वैन यूज होता है वैगन में। जैसे कि हम लोग बता चुके थे कि आपको जो ओनिंग जोन कोड है उसके बारे में अब हम लास्ट में बता देंगे। जैसे कि एक से लेके छब्बीस तक, बीच में कुछ अंतर है, जैसे कि सोलह सोलह तक रहता है, एक से लेके सोलह और छब्बीस से लेके छब्बीस तक। ये जो जोन कोड है आप इसको याद रख सकते हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये ज़रूरी चीज़ है, ये हर अगर आप देखना चाहेंगे तो आप वैगन में, जैसे कि इधर वैगन में भी यूज कर सकते हैं, LHB में भी देख सकते हैं और ICF में भी देख सकते हैं। पर जोन कोड सबके लिए समान है, बता चुके हैं। और इसमें जो ईयर है उसको तो कोई बताने का कोई ज़रूरत नहीं है, हम आपको पहले से ही बता चुके हैं। चलिए, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।